हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका मेरे चैनल पे stitching studio by Jyoti में। आज हम बना ले, बनाने वाले हैं तीन से चार साल की गर्ल के लिए एक समर फ्रॉक, जो कि स्पेशल गर्मियों के लिए मैं बनाने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने जो जो मैंने कपड़ा लिया है वो कॉटन मिक्स मिक्स पॉलिस्टर का फैब्रिक है। इसको मैंने, ये जो मेरा पहला टू फोल्डेड था, मैंने फोर फोल्डेड कर लिया है। इसकी चौड़ाई मैंने सेवन इंच ली है और लंबाई नाइन इंच ली है मैंने। अब जिधर से हमारा बंद साइड है, नीचे से हम इसको मार्क कर लेंगे बराबर करके नाइन इंच पे। अब जिधर से हमारा बंद साइड है, उधर से हम फोर इंच, फोर पॉइंट पे मार्क करेंगे इस तरह से। और फिर फोर इंच का हम आर्म होल ड्रॉ करेंगे। इस तरह हम निशान लगा लेंगे आर्म होल का। और नीचे से हम फिर एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और जिस तरह हमने निशान लगाए हैं उसी तरह हम उसी पे कट कर लेंगे। तो ये हमारा ऊपर का टॉप पार्ट कट के रेडी हो चुका है। इसे बनाना गाइस बहुत ही आसान है। इसे आप पाँच से दस मिनट में ईज़िली बना सकते हैं और अपनी बेटी के लिए डिज़ाइन करके उसे पहना सकते हैं। और ये स्पेशली गर्मियों के लिए है तो इसे बहुत ही कंफर्टेबल है गर्मियों में। तो ये हमारा टॉप पार्ट कटिंग हो चुका है। अब हम आधा मीटर कपड़ा मैंने लिया है तो उससे मैं फिफ्टीन इंच पे एक इंच हम फोल्डेड के लिए लेंगे तो सिक्सटीन इंच पे मैं निशान निशान लगाऊँगी और लंबाई मेरी फिफ्टीन इंच रहेगी नीचे का। जो सर्कल हम रेडी करेंगे उसके लिए मैंने लंबाई फिफ्टीन इंच रखी है और वन इंच एक्स्ट्रा रखी है सिक्सटीन इंच पे। इस तरह मैंने एक पार्ट कट कर लिया है। अभी उस, उसी कटे हुए पार्ट को मैं दूसरे पे रखकर उसी के माप का दूसरा भी पार्ट कट कर लेती हूँ। इस तरह से हमारे तीन पार्ट रेडी हो जाएँगे और ये लंबाई में ट्वेंटी फाइव इंच के हैं। ये इस तरह से हमने देख सकते हैं आप, तीन पार्ट कट कर लिए हैं और इसकी लंबाई है ट्वेंटी फाइव इंच और चौड़ाई है फिफ्टीन इंच। तो ये हमारा जो टॉप पार्ट है उसके हम आर्मोल इस तरह से फोल्ड कर लेंगे फ्रंट और बैक के, और फिर ऊपर से हम इस तरह से डेढ़ इंच का माप रखते हुए इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। हाफ इंच अंदर फोल्ड करेंगे और वन इंच ऊपर से फोल्ड करेंगे। इस तरह हमारा डेढ़ इंच का ये फोल्डेड हो चुका है, देख सकते हैं आप। आर्म होल भी मैंने फोल्ड कर लिए हैं और ऊपर से भी फोल्ड कर लिया है क्योंकि हमें ऊपर से डोरी डालनी है, इसलिए मैंने वन इंच का गैप दिया है। अब हमारा जो नीचे का फैब्रिक था उसके ये तीन लेयर हैं गाइस, तो उसको हम आपस में एक दूसरे पर रखते हुए जॉइंट कर लेंगे इस तरह से।
तो ये जॉइंट हो चुके हैं हमारे, देख सकते हैं। और इनको हम नीचे से एक इंच का इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। एक एक इंच इतना तो हमको करना ही है गाइस। इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद देख सकते हैं आप, ये मैंने फोल्ड कर लिया है। अभी इसको मैंने टू लेयर में रखा है। टू लेयर बराबर रखते हुए सेंटर से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। और ये हमारे दो पार्ट हो चुके हैं, एक पार्ट फ्रंट के लिए, एक पार्ट बैक के लिए। और इस तरह से हम इनमें चुन्नट डालेंगे एक एक पार्ट की फ्रंट और बैक में। चुन्नट डालने के लिए आप पहले जो हमारा टॉप पार्ट है उसको फोल्ड करेंगे और उसमें एक नोचिस लगा लेंगे, जिससे कि हमारा निशान हो जाएगा। और इसी तरह नीचे वाला पार्ट भी हम फोल्ड करके उसमें भी निशान लगा लेंगे। और उसको निशान को मिलाते हुए आधे आधे फैब्रिक से चुन्नट डालेंगे दोनों पार्ट्स में। इस तरह हमारे फ्रंट और बैक में दोनों में हम चुन्नट डाल लेंगे। इस तरह से बराबर बराबर देख सकते हैं, कहीं ज़्यादा कहीं कम नहीं है, बिल्कुल एक बराबर है। तो ये हमारा पार्ट रेडी हो चुके हैं फ्रंट और बैक के। अब इनको आपस में इस तरह रखते हुए अंदर की साइड सीधी साइड है, नीचे ऊपर उल्टी साइड हमारी बाहर की साइड। तो इस तरह से हम रखते हुए और साइड से स्टिचिंग कर लेंगे। गर्मियों में बच्चों के कपड़े ढीले ही ढाले पहनाएँ उनको तो ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे। तो इस तरह हमें फिटिंग विटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, एक दो इंच हमारा ढीला भी रहेगा ना तो ज़्यादा अच्छा है। तो इस तरह मैंने देखी साइड से स्टिचिंग करने के बाद इसको मैं सीधा कर लेती हूँ। सीधा करने के बाद अब हम इसके लिए डोरी बनाएंगे। डोरी बनाने के लिए मैंने ये ट्वेंटी ट्वेंटी इंच की दो पट्टियाँ ली हुई हैं और चौड़ाई में ये टू इंच हैं। आप चाहें तो और भी पतली डोरी बना सकते हैं जैसी ब्लाउज के लिए बनाते हैं, लेकिन ये ये थोड़ी डोरी मैं मोटी बना रही हूँ। आप चाहें तो और पतली बना सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। तो इस तरह से देख सकते हैं ये हमारी फोर्टीन इंच की लंबाई में डोरी हो चुकी है। और इस तरह से हम सेफ्टी पिन की मदद से एक साइड से डोरी डालते हुए दूसरी साइड निकालेंगे और दूसरी साइड से फिर निकालने के बाद नीचे वाले पार्ट में भी हम इन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारी फ्रॉक बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आप चाहें, चाहते हैं इसमें एक फैब्रिक का फ्लावर भी लगा सकते हैं। मैंने जो ब्लाउज पीस का यूज़ बताया है अपने चैनल पे, उसमें मैंने फैब्रिक का फ्लावर बनाना बताया है। आप चाहें तो उस पर भी जाके देख सकते हैं। तो ये हमारा रेडी हो चुकी है। दूसरी तरफ हम इस तरह आप कंधे के मुताबिक ही इसकी लंबाई चौड़ाई एडजस्ट कर सकते हैं, जिसकी जितनी भी आपकी बेटी को कंफर्टेबल होती है उतनी। तो ये हमारी फ्रॉक रेडी हो चुकी है। इसे बनाना देख सकते हैं आप कितना इजी है।
इसमें चाहें आप रेडीमेड फ्लावर भी लगा सकते हैं। इस तरह के मार्केट में बहुत आसान तरीके से मिल जाते हैं। अपनी कलर का चॉइस के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। चाहे तो इस तरह की रेडीमेड बटन आती हैं, उनको भी आप लगा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करें फ्रेंड्स। मेरे चैनल में इसी तरह के वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट।